अस्सलाम अभी हम देखते हैं HCI यानी ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन का very basic topic understand the human. ये चैप्टर एक किस्म का बायो के मुतल्लिक है, इसमें हम बायो वाली चीज़ें देखेंगे, जिनमें जैसे सेंस होते हैं, sight, hearing, touch, taste, smell, क्योंकि इन्हीं चीज़ों से हमने कंप्यूटर से इंटरेक्ट करना होता है। अब इनपुट आउटपुट चैनल जो होते हैं वो हमारे लिए जो इनपुट होती है वो कंप्यूटर के लिए आउटपुट होती है, और जो हमारे लिए आउटपुट होती है वो कंप्यूटर के लिए इनपुट होती है। जैसे हम कंप्यूटर को कीबोर्ड के ज़रिए इनपुट देते हैं, वो कंप्यूटर के लिए इनपुट है, लेकिन हमारी तरफ से आउटपुट जा रही है हमारी बॉडी की तरफ से। ठीक हो गया। आगे जो सेंसेस देखते हैं मेन चीज़, उससे पहले देखते हैं कंप्यूटर की इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जो होती हैं। कीबोर्ड हो गया, स्पेशल कीबोर्ड हो गया, लाइट पेन हो गया, स्कैनर हो गया, ठीक हो गया। इनके ज़रिए कंप्यूटर जो है उसको हम कमांड देते हैं, इनके इनके ज़रिए हम कंप्यूटर के साथ इंटरेक्शन बनाते हैं अपना। और जो आउटपुट डिवाइसेस होती हैं सिस्टम की जानिब से, वो एलसीडी हो गया, सीआरटी मोनीटर्स हो गया, प्रिंटर्स वगैरह हो गए। और अब ह्यूमन की जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं उनमें आँख हो जाती है, कान हो गया, और टच सिस्टम तो हमारी पूरी जो बॉडी है वही टच सिस्टम है। इसके अलावा example of input output devices में आ जाता है कि हम कंप्यूटर के साथ जो इनपुट आउटपुट करते हैं वो एक मॉनिटर की मदद से करते हैं, एक इंटरफेस की मदद से करते हैं किसी भी सिस्टम के साथ। इंटरफेस होता है कंप्यूटर की स्क्रीन पे हमें जो भी नज़र आता है वो उसका इंटरफेस होता है, और उसके अंदर उसके मेन्यूज़ होते हैं, आइकन्स होते हैं। आइकन होता है छोटे छोटी पिक्चर्स जो होती हैं किसी भी एप्लीकेशन के साथ। जैसे माई कंप्यूटर में छोटू सा कंप्यूटर बना होता है वो उसका आइकन होता है। और विंडोज़ विंडोज़ जो होती हैं, विंडो टेन, विंडो एट, ये सब कुछ कंप्यूटर के साथ इंटरेक्शन के लिए होती है इसमें, ताकि इंसान आसानी से कर सके। ये कोडिंग जो इसकी होती है वो हाइड होती है, हमारे लिए आसानी मुहैया करती है विंडो। ठीक हो गया। आप जब भी कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट करते हैं आप अपनी आँख के साथ करते हैं, ठीक है, जिनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। फिर सेंसेस के बारे में मज़ीद हम बात कर रहे हैं, टच टच के साथ और आँखों के साथ और कानों के साथ हम कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट करते हैं। अब हम आगे अपने असल टॉपिक की तरफ आते हैं जो कि फाइव सेंसेस हैं, जिनमें सबसे पहली चीज़ vision है। vision के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है लाइट। अगर लाइट होगी तो फिर हम vision अच्छे से कर सकते हैं, अगर कम अंधेरा होगा तो फिर हम कोई बड़ा काम नहीं कर सकते। ठीक हो गया, vision begin with light हो गया। आगे ये जो हमारी आँख है, इसका अमल यही है कि ये रोशनी को रिसीव करती है और फिर दिमाग तक वो उन सिग्नल्स को देती है, और फिर वो दिमाग जो होता है वो बड़े चौधरी साहब होते हैं, वो फिर आगे इंस्ट्रक्शन देते हैं कि व्हाट टू डू. आगे इसकी मज़ीद तफसील देखते हैं vision की।
अब हम जो कुछ भी देखते हैं उन उसका तल्लुक दो चीज़ों के साथ होता है, एक ब्राइटनेस होगी और एक कलर हो गया। और आगे देखते हैं रेटिना, जो आँख में सबसे ज़रूरी चीज़ है, जो सबसे ज़्यादा काम करती है, हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इसको समझना। रेटिना जो होती है वो एक टिश्यूज़ की लेयर होती है। रेटिना का मेन पर्पज़ होता है वो लाइट को रिसीव करना होता है, जिनको फिर लेंस जो होते हैं वो फोकस करते हैं और उनको न्यूरल सिग्नल्स में कन्वर्ट करते हैं, और फिर ये सिग्नल जो होते हैं वो हमारे चौधरी के साहब के पास चले जाते हैं। चौधरी साहब जो हो गए वो दिमाग हो गए, ठीक हो गया। जो चौधरी साहब हैं दिमाग साहब, वो रिकॉग्नाइज़ करते हैं कि व्हाट इज़ दिस, और फिर वो उस पर हुक्मनामे जारी करते हैं, इंस्ट्रक्शन जारी करते हैं कि व्हाट टू डू. ठीक हो गया। ये था सारा रेटिना का प्रोसेस। और रेटिना में रॉड एंड कोन्स होते हैं, एक जो इनमें है वो अंधेरे को डिटेक्ट करता है और एक जो लाइट को डिटेक्ट करता है, <clears throat> और ये आगे दिमाग को सिग्नल्स देता है, जो हम पहले भी बात कर चुके हैं। अब आगे देखते हैं रेटिना या जो आई होती है वो किस तरह चीज़ों को परसेप्शन करती है। परसेप्शन यानी फील कैसी करती है, उन चीज़ों का इदराक कैसे करती है। ठीक हो गया। Vision परसेप्शन जो होती है वो लाइट की मदद से होती है। लाइट जितनी कम होगी उतनी परसेप्शन की सलाहियत कम हो जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं वो अंधेरे में भी देख सकती हैं, जैसे कि उल्लू साहब और उल्लू का पट्ठा दोनों जो जो होती हैं ना, ये अंधेरे में भी देख लेते हैं। ये जो विजुअल परसेप्शन होती है ये हमारे दिमाग के एक हिस्से में, जिसको हम सेरिब्रल कॉर्टेक्स कहते हैं, उसमें होती है। इसके अलावा विजुअल परसेप्शन का तल्लुक जो होता है वो ऑब्जेक्ट के दूर या करीब होने से भी होता है। जो चीज़ दूर होगी वो हम आसानी से नहीं देख सकते, यानी उसकी क्लियर इमेज नहीं बना सकते अपने दिमाग के अंदर, और जो करीब होगी उसको हम ज़्यादा आसानी से देख सकते हैं। अब परसेप्शन के लिए दो चीज़ें दरकार होती हैं अच्छी परसेप्शन के लिए। सबसे पहले ब्राइटनेस होनी चाहिए और उसके बाद कलर होना चाहिए। ठीक हो गया। अब ब्राइटनेस जो होता है वो एक लेवल ऑफ लाइट होता है, और कलर होता है वो आपको खुद पता है कि कलर जो चीज़ें होती हैं। थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने vision में एक चीज़ मिस कर दी, जो कि स्टेजेस ऑफ vision है। इसमें आ जाता है फिजिकल रिसेप्शन ऑफ स्टिमुलस, दूसरा processing and interpreting of stimulus. ये सिंपली ये है कि इसमें चीज़ों को जस्ट वॉच किया जाता है। जैसे आप लेक्चर जो है इसको वॉच कर रहे हैं, आप देख लेंगे आपको समझ आ जाएगी। जस्ट चीज़ों को वॉच किया जाता है, देखा जाता है। लेकिन आगे का प्रोसेस जो processing and interpreting of stimulus है, इसमें उसको इंटरप्रेट किया जाता है कि हमने क्या देखा है, यानी दिमाग की तरफ भेजा जाता है, आँख की आँख से दिमाग की तरफ इधर प्रोसेस ट्रांसफ़र किया जाता है और फिर दिमाग बताता है कि हमने क्या चीज़ देखी है।
जैसे इससे जस्ट वॉच किया और दिमाग ने उसकी ट्रांसलेशन की अपने स्केच के मुताबिक और फिर उसके मुताबिक उसने फिर इंस्ट्रक्शंस दी।
देखते हैं hearing, जो कि simply ability to perceive sound होता है और इसका बेसिक कंपोनेंट ही साउंड होता है। ये जो hearing है, ये इंटरफेस डिज़ाइन में तो ज़्यादा यूज़ नहीं होती, लेकिन मुख्तलिफ़ किस्म के नोटिफिकेशन में यूज़ होती है, जैसा कि वार्निंग नोटिफिकेशन वगैरह। अगर आप कोई गलत पासवर्ड दे देते हैं तो वो आपको बड़े ख़तरनाक किस्म के नोटिफिकेशन देती है। इसके अलावा सिस्टम में मज़ीद ये यूज़ नहीं होती। सिस्टम में अब वो चीज़ें सिस्टम में नहीं आती कि वीडियो, ऑडियो, गेमें वगैरह खेलना, ठीक हो गया। ये सिस्टम के साथ इंटरेक्शन की बात कर रहे हैं। इसमें hearing just like notifications के लिए आती है, गलत पासवर्ड वगैरह दे दिया या कोई गलत कमांड दे दी तो वो आपको नोटिफिकेशंस देती है ख़ास किस्म के साउंड के साथ। इसका ये इस्तेमाल है। अब आगे देखते हैं touch. ये आखिरी सेंस है, इसके ज़रिए हम कंप्यूटर को इनपुट आउटपुट देते हैं। जैसा कि अगर पीसी हो तो कीबोर्ड के साथ, और अगर touch सिस्टम हो तो फिर डायरेक्ट देते हैं। अब touch के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ह्यूमन स्किन है, ठीक हो गया। स्किन के बारे में पढ़ेंगे। स्किन जो होती है वो तीन किस्म के receptor रखती है। सबसे पहला receptor thermoreceptor, जो कि हीट एंड कोल्ड को फील करता है। nociceptor, जो कि पेन और इंटेंस प्रेशर को भी इसके साथ यूज़ करता है, हीट और कोल्ड के अलावा। और mechanoreceptor, मैकेनो निकला है मैकेनिकल से, जो कि प्रेशर, कोई भी प्रेशर चेंज हो रहा है उसको फील कर लेता है। इसके अलावा डील करता है touch के साथ। स्ट्रेचिंग हमारी बॉडी में होती है। इसके अलावा वेव और मोशन को भी ये डिटेक्ट करता है, ठीक हो गया। ये थी स्किन। हमारा जो लॉन्ग क्वेश्चन है अंडरस्टैंडिंग the human और सेंसेस के बारे में, वो मुकम्मल हो गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़।